नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका acchi tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी गाय को बासी रोटी खिलाने से क्या होता है। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। हिंदू धर्म में गाय को माता लक्ष्मी का रूप माना गया है। गाय की सेवा या पूजा करने से माता लक्ष्मी की पूजा जितना ही फल की प्राप्ति होती है। गाय को रोटी खिलाने की परंपरा भारतीय समाज में काफी पुराना है। पुराने समय से ही मनुष्य अपने जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए गाय को रोटी और गुड़ खिलाते रहे हैं। लेकिन गाय को रोटी कैसे खिलानी है और बासी रोटी गाय को खिलाना चाहिए या नहीं, बासी रोटी या जूठी रोटी गाय को खिलाने से क्या नुकसान होते हैं, आइए जानते हैं। वन, गाय को कभी भी बासी रोटी नहीं खिलानी चाहिए, ऐसा करना पाप माना गया है। यदि कोई व्यक्ति गाय को बासी रोटी खिलाता है तो वह अपने जीवन में कई समस्याओं से जूझता है और उन्हें गाय को रोटी खिलाने का पुण्य प्राप्त नहीं होता है। टू, गाय को रोटी खिलाना पुण्य माना जाता है, वहीं बासी रोटी खिलाना पाप माना जाता है। गाय को बासी रोटी खिलाने से अनावश्यक ही मृत्यु का शिकार होने का भय रहता है। थ्री, गाय को सूखी रोटी भी नहीं खिलानी चाहिए। रोटी के साथ चीनी या गुड़ रख कर खिलाने से सभी समस्याओं का निदान होता है। रोटी बनाते समय पहली रोटी गाय को खिलाने से हर काम में सफलता मिलती है। फोर, कभी भी गाय को जूठी रोटी या प्लेट में बची हुई रोटी नहीं खिलानी चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को जीवन में कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शास्त्रों के अनुसार गाय में सभी देवी देवताओं का वास होता है। गाय की पूजा करने से समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। फाइव, गाय को रोटी के साथ गुड़ मिलाकर खिलाना पुण्य माना गया है। हिंदू धर्म के अनुसार गाय की पूजा करने से विशेष लाभ मिलता है। रोटी और गुड़ के साथ साथ गाय को पालक खिलाने से कुंडली में मौजूद नकारात्मक दोष दूर हो जाते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।